फैटी लिवर का मतलब होता है कि लिवर में एक्सेस फैट का जमा हो जाना और साथ साथ में मेटाबॉलिक सिंड्रोम हो जाते हैं, यानी चयापचय में प्रॉब्लम होता है, हमारे पाचन क्रिया में गड़बड़ी पैदा हो जाती है। तो दोस्तों, इसकी गंभीरता इससे समझा जा सकता है। वर्ल्ड वाइड ये करीब करीब 40% लोगों को ये प्रॉब्लम्स है। लोगों को तो ये पता ही नहीं है कि हमें फैटी लिवर का प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं, क्योंकि इसके सिम्टम्स बहुत कम या न के बराबर होते हैं। तो इसके सिम्टम्स में यदि आप थोड़ा जानना चाहें तो एक तो थकान होने लगता है, राइट साइड में अपर तरफ में पसली के पास में पेन होता है, डाइजेशन में प्रॉब्लम होने लगता है। फैटी लिवर का मतलब होता है कि लिवर में एक्सेस फैट का जमा हो जाना, जिसके कारण हमारे लिवर में इन्फ्लेमेशन हो जाता है, लिवर बड़ा हो जाता है और साथ साथ में मेटाबॉलिक सिंड्रोम हो जाते हैं, यानी चयापचय में प्रॉब्लम होता है, हमारे पाचन क्रिया में गड़बड़ी पैदा हो जाती है। तो दोस्तों, इसकी गंभीरता इससे समझा जा सकता है। वर्ल्ड वाइड ये करीब करीब 40% लोगों को ये प्रॉब्लम्स है। हमारे देश की बात जब करते हैं तो इसमें लोगों को तो ये पता ही नहीं है कि हमें फैटी लिवर का प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं, क्योंकि इसके सिम्टम्स बहुत कम या न के बराबर होते हैं, जो कि जनरल टाइप होते हैं। तो यहाँ इंडिया में भी इसका थोड़ा गांव में कम होता है, लेकिन शहरों में इसका बढ़ करके करीब करीब 40% तक इसका भी जनसंख्या पहुंच गया है फैटी लिवर के बारे में। तो इसके सिम्टम्स में यदि आप थोड़ा जानना चाहें तो एक तो थकान होने लगता है, आपको एबनॉर्मल थकान हो रहा है, या फिर पेट में हल्का फुल्का दर्द होने लगता है, खास करके जो राइट साइड में अपर तरफ में पसली के पास में पेन होता है, या फिर आपको डाइजेशन में प्रॉब्लम होने लगता है। तो बहुत सारे ऐसे ऐसे सिंड्रोम्स हैं जो कि बहुत बहुत सारे ऐसे ऐसे लक्षण जो, जो कि बहुत कॉमन है, इसलिए आप पता नहीं कर पाते। तो इसका पता चलता है, आप या तो ब्लड टेस्ट वगैरह कराते हैं जिसमें आपको S G P T S G O T आता है, जिसका उसका यदि वैल्यू बढ़ा रहता है खास लिमिट से तो उसे हम बोलते हैं कि फैटी लिवर हो गया। या फिर यदि आप अल्ट्रासोनोग्राफी कराते हैं, एम आर आई कराते हैं या सी टी स्कैन कराते हैं तो उसमें डिटेल रूप से इसका पता चल जाता है कि आपका लीवर कितना बड़ा हुआ है। तो ये समझिए कि ये शुरुआत में तो बहुत छोटे ही दो तरह के होते हैं। एक तो है कि जो ये अल्कोहल के साथ में जुड़ा हुआ है, जो एक्सेस अल्कोहल लेते हैं उनके उनके साथ में प्रॉब्लम है, जिसको अल्कोहलिक फैटी लिवर हम कह सकते हैं। और दूसरा होता है नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर, यानी जो नॉर्मल भी बहुत लोगों को फिजिकल एक्टिविटीज़ कम है, खान पान में थोड़ा रिच डाइट या फास्ट फूड या बहुत तरह के आजकल के समय में पोल्यूटेड खाना खा रहे हैं, तो उस सारी चीज़ से भी आपको फैटी लिवर के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं।
अब इसके बारे में जब इतना जान गए हैं तो इसको हमें जानना चाहिए कि इसकी हायर रूप जो है एडवांस स्टेज में ये काफ़ी दूर तक जा सकता है, जिससे Liver Cirrhosis भी हो जाता है, है? नॉन अल्कोहलिक प्रॉब्लम को भी, लोगों को भी ये प्रॉब्लम हो जाता है, लिटिल या कम लेते हैं उनको भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन <clears throat> अब अल्कोहलिक के लिए तो है कि सबसे पहले उनको छोड़ देना चाहिए, लेकिन अब जनरल यदि मैनेज करना है इसको, हमें नॉन अल्कोहलिक या अल्कोहलिक दोनों को यदि ठीक करना है तो उसमें हम आसनों या योगासनों के माध्यम से इसको हम बहुत अच्छे तरह से मैनेज कर सकते हैं। आपके जीवन में एक्टिविटीज में उस तरह को झाड़ ढालना पड़ेगा। नॉर्मली क्या होता है कि हम लोग इसको अवॉइड करते हैं। ओबेसिटी है तो ओबेसिटी में ये बहुत ज़्यादा पाया गया है कि ज़्यादा ओबेस लोगों में ये बहुत ज़्यादा होता है। तो ये चीज़ हमें ध्यान देने की जो बातें हैं कि हमें कौन-कौन से आसन है, फिजिकल एक्टिविटी में कौन स्पेसिफिक आसन करें जिससे हम फैटी लिवर के प्रॉब्लम से ठीक हो जाए और हमें आगे फैटी लिवर के प्रॉब्लम से ग्रसित होना भी ना पड़े, प्रोवाइडेड कि आप खान पान पर थोड़ा विशेष ध्यान दे दें। तो चलिए दोस्तों, मैं इसके लेकर के आपको कुछ बताने जा रहा हूँ कि कौन-कौन से आसन, कौन-कौन से प्राणायाम हम करें ताकि हम ये इससे फायदा हमें मिल सकता है, छुटकारा पा सकते हैं। तो सबसे पहला है कि हम षटकर्म में दो चीज जरूर करेंगे इसमें। एक है कि षटकर्म यानी बॉडी के डिटॉक्सिफाई करता है, हमारे शरीर के अंदर के विषा विष को नाश करता है। तो सबसे पहला है कपालभाति। इसको हम प्राणायाम भी लेते हैं, लेकिन हम कपालभाति करें तो बहुत ही काम करता है। जैसे उसमें आप सब जानते हैं, आप किसी भी ध्यानात्मक आसन में बैठ जाते हैं, आप <clears throat> आ, कोई भी आसन ध्यानात्मक आसन में कंफर्टेबल बैठ जाते हैं और फिर आप एक्टिव एक्सहेलेशन और पैसिव इनहेलेशन करते हैं, पेट को अंदर की तरफ हम उसको ऑटोमेटिक जाता है। जैसे कैसे, इसको सुबह शाम आप प्रतिदिन जब एम्प्टी स्टोमक हो तो कम से कम पाँच से दस मिनट तक जरूर करें। धीरे धीरे करें शुरुआत में, फिर बाद में धीरे धीरे इसको स्पीड को बढ़ा भी सकते हैं और झटका भी बढ़ा सकते हैं, यानी पेट को अंदर ज़्यादा स्पीड में ले जा सकते हैं। तो इसे कपालभाति जरूर करें, इसमें बहुत लाभ पहुंचाएगा। कम से कम पाँच मिनट और आप दस, दस से पंद्रह मिनट तक भी इसको कभी भी कर सकते हैं, सुबह शाम कभी भी। इतना ही ध्यान देना है कि हम एम्प्टी स्टोमक रहें। दूसरा है षटकर्म में ही मैं बताने जा रहा हूँ, जो कि एक अग्निसार क्रिया है। इसका तो नौली भी आगे में होता है, लेकिन हम पहले अग्निसार ही बता देता हूं ताकि अग्निसार से आपको फायदा मिलेगा। अग्निसार क्रिया कैसे करते हैं, यानी हम पहले क्या करते हैं कि श्वास को बाहर छोड़ देते हैं। <clears throat> बेटर है, ये करके दिखा दूं आपको, घुटने पर इस तरह से आप आ जाइए और <clears throat> श्वास को बाहर छोड़ देते हैं, पेट को अंदर खींच लेते हैं और फिर आगे पीछे उसको करते हैं।
मैंने हाथ दिखा दिया इस पर रख करके कि आपको पता चले कि कैसे मूवमेंट हो रहा है। तो इस तरह से इसको आप अग्निसार क्रिया कर, ये भी कम से कम तीन बार, तीन से चार बार प्रतिदिन सुबह शाम कर सकते हैं, जब भी एम्प्टी स्टोमक आप रहे तो। अब मैं आसनों के सिलसिला में बताने जा रहा हूँ कि आसन इसमें बहुत ही स्पेसिफिक आसन है, बहुत अच्छे आसन है जिसको आप, जिसको आप प्रतिदिन आराम से कर सकते हैं। मैं उसके सबसे पहला आसन जो मैं इसमें रिकमेंड करता हूँ वो है Ardhmatsyendrasan. ये आप मेरे वीडियोस तो सब में मिल जाएंगे आपको, लेकिन मैं दिखा भी देता हूं ताकि आप अच्छे से इसको देख लें और समझ सकें कि आप Ardhmatsyendrasan या जितने हमारे ये हैं वो सब कैसे किए जाते हैं। ठीक है, तो Ardhmatsyendrasan में इस तरह से बैठ जाए, एक पैर को बायां पैर को दाहिने जांघ के नीचे इस, इसको इस तरह से कर लेते हैं। ठीक है, और फिर दाहिने हाथ को पीछे, जो पैर खड़ा है उसको हाथ को पीछे ले जाते हैं और दूसरे इसको ऐसे करते हैं इस तरह से। अब बॉडी को ट्विस्ट करते हैं, ये बॉडी को पूरी तरह से डिटॉक्सिफाई कर देता है। आप फील करेंगे कि liver पर इसका काफी अच्छा से प्रभाव पड़ता है। इसलिए नंबर वन आसन ये है, कुछ करें या ना करें इसको अवश्य करें। इस तरह से फिर एक हाथ को पीछे ले गए, दूसरी तरफ भी दिखा देता हूं आपको। अब देखें, इससे अब प्रेशर कहां पड़ रहा है, हमारे liver के पोजीशन पर पड़ रहा है। बॉडी को डिटॉक्सिफाई करता है और आपके liver के फैट को कम करता है। इसको प्रतिदिन जरूर करें, कम से कम दो दो मिनट तक दोनों पोजीशन में कम से कम थ्री टू फोर टाइम्स इसको करें। ठीक है, उसके बाद आपको अगला आसन है Paschimotanasana. Paschimotanasana में हम क्या करें, उसी तरह से दंडासन में आ जाते हैं और हम दोनों हथेलियों को ऊपर ले जाते हैं, हाथ को श्वास छोड़ते हुए नीचे की तरफ जाते हैं। अब यहाँ जो है प्रेशर हम फील करेंगे इसको, हम आगे की तरफ जो कमर से आगे की तरफ झुकते हैं ऐसे, जितना हो सकता है संभव उतना करें। मान लिया कि आप एक मिनट तक रुक सकते हैं, ये जरूरी क्या है कि आप कितने देर तक इस पोजीशन में रुक सकते हैं, श्वास छोड़ करके यहां पर रुके रहें। दूसरा महत्वपूर्ण आसन है Paschimotanasana. इसमें हम लोग इस तरह से बैठते हैं और हाथ को ऊपर उठाएंगे, श्वास छोड़ेंगे, श्वास भर के यहां पर आएंगे, श्वास छोड़ते छोड़ते हुए आगे की तरफ जाएंगे, यहां रुक जाएंगे। जहां तक आप जा पाते हैं आगे की तरफ झुके और इस पोजीशन में कम से कम 30 सेकंड से लेकर के और एक मिनट तक रुके रहे। यदि ज्यादा जा सकते हैं तो आप नीचे चले जाएं इस तरह से, ऐसे पकड़ लें इसको आपका प्रेशर, आप अपने liver को एक्टिव कर रहे हैं, उसको एक्सरसाइज कर रहे हैं, उसको डिटॉक्सिफाई कर रहे हैं। हमारा पर्पस वही है ताकि हमारे liver में जो भी फैट्स हैं धीरे धीरे गलें। इसका अपोजिट आज इसको कम से कम थ्री टाइम्स जरूर करेंगे, एक मिनट या थर्टी सेकंड तक। अब इसका अगला है <clears throat> उष्ट्रासन। उष्ट्रासन कैसे करते हैं तो जस्ट मैं पहले भी दिखा चुका हूं, उष्ट्रासन में हमारे वीडियोज हैं। ऐसे आकर के इस तरह से तो ये है, ये, ये भी आपको काफी हेल्प करेगा, मदद करेगा। इसको भी आप <clears throat> इसको आप यदि उतना नहीं कर पाते हैं तो आप यहाँ पर आकर के और इस तरह कमर को ऐसे कर सकते हैं ताकि आपका <clears throat> आपका जो liver वाला पोर्शन है एक्टिव हो जाता है। फिर अगला आसन है मंडूकासन, इसमें बहुत ही इफेक्टिव होता है मंडूकासन। काफी इसको हर तरह के प्रॉब्लम्स में जो स्टमक से रिलेटेड हैं, not only liver, liver के साथ साथ में आपको पैंक्रियाज हुआ, आपके डाइजेस्टिव, टोटल डाइजेस्टिव ऑर्गन्स के लिए बहुत अच्छा है। तो इसमें आप कैसे करते हैं, वज्रासन बैठ जाते हैं, मुट्ठी बना लेते हैं, नाभि के बगल में इसको रखते हैं और आगे आगे श्वास छोड़ते हुए आगे की तरफ जाते, आगे की तरफ झुक जाते हैं। ध्यान दें, एड़ी से आपके बटक्स नहीं उठने चाहिए, एड़ी से आपको सीटिंग एरिया नहीं उठना चाहिए। अब आप फील करें कि अच्छे से प्रेशर पड़ रहा है आपको। <clears throat> इसमें आपके सभी ऑर्गन्स को आप अच्छे से देखभाल कर पाते हैं इस माध्यम से। इसको फिर एक दोबारा इस तरह से हाथ को नाभि के ऊपर में रखें, दूसरा इस तरह से श्वास छोड़ें, आगे आगे की तरफ झुके। एक एक मिनट के एक एक मिनट तक आप रुके उसमें और इसको कम से कम फाइव टाइम्स करें, ठीक है। बहुत फायदा करने वाला है ये। <clears throat> एक है जो कि बहुत ही पैरासिम्पैथेटिक नर्व सिस्टम को भी रेगुलेट करता है, हमारे सभी अंगों को ऑटोमेटिक सुचारू रूप से चलने के लिए बाध्य करता है, जिसे हम कहते हैं आपको <clears throat> Gaumukhasana. आप इस तरह से ऐसे बैठ जाएं और गौमुखासन आप इस तरह ऐसे, आप आंख को बंद करके धीरे धीरे इसको लंबी गहरी श्वास भरे, लंबी गहरी श्वास छोड़े। ये हमारे पैरासिम्पैथेटिक नर्व सिस्टम को एक्टिवेट करता है और आपके सभी पाचन क्रिया के जितने अंग हैं सब ऑटोमेटिक बहुत अच्छे से काम करने लगते हैं और जो हमारे टॉक्सिन्स हैं बाहर निकलते हैं, ठीक है। फिर इस तरह से इसको दूसरे पैर को भी ऐसे लेकर के इस तरह से तो ये हमारा बहुत ही शानदार पांच बैठ के किए जाने वाला आसन है। अब थोड़ा लेट के किए जाने वाला आसन मैं दिखा देता हूँ जो कि इसमें काफ़ी लाभदायक होंगे। तो हम सबसे पहले करेंगे Bhujangasan. ऐसे लेट जाते हैं, सबने आप जानता, जानते होंगे। श्वास भरते हुए यहाँ पर आते हैं। इसको तीन वेरिएंट में हम तीनों तरह से करते हैं। एक ये हुआ, दूसरा है पूरा हाथ को खोल देते हैं इस तरह से, और तीसरा है इसको छाती के नीचे रख लेते हैं, एक हथेली को दूसरे हथेली के पास, और इस तरह से। इसको भी एक एक बार, एक एक मिनट तक तीन बार करें, ठीक है। अब इसी से एक अगला आसन है जो कि आपको Bhujangasan, ए, ए, धनुरासन, वो भी आपके इस अंग को काफी मजबूत करता है। यह है धनुरासन। ये आपके liver को अच्छे से एक्टिवेट करता है, मसाज करता है और स्टिमुलेट भी करता है। तो उसके अलावा एक और आसन हम करेंगे जो कि पीठ के बल पर करेंगे। इस तरह से ऐसे लेट जाते हैं, पैर को इस तरह से Setubandhasana. इस पोजीशन में आप रुक सकते हैं, जितना देर चाहे एक मिनट दो मिनट तक रुक सकते हैं। इसको आप राउंड्स को बढ़ा सकते हैं, फाइव टाइम्स इसको करें, रुक रुक के एक एक मिनट के लिए। तो इतने सारे आसन में से आपको जब लगे कि कुछ दिक्कत हो रहा है, यदि उसे सेलेक्ट कर लें, चार पांच आसन आप प्रतिदिन करें, आपको काफी फायदा होगा। प्राणायाम में मैंने पहले दो षटकर्म बता दिया। प्राणायाम में आप अच्छे से नाड़ी शोधन प्राणायाम कर लें। आप जानते हैं, लेफ्ट से इनहेल करेंगे, राइट से एक्सहेल करेंगे, राइट से इनहेल करेंगे, लेफ्ट से एक्सहेल करेंगे। बहुत अच्छा है इसको। उसके बाद आप हमारे कपालभाती किया आप नाड़ी शोधन में, और नाड़ी शोधन के साथ में इसमें भस्त्रिका बहुत काम करता है। भस्त्रिका भी जो है ना, भस्त्रिका बिलोज ब्रेथ जिसको कहते हैं, जिसमें हम बहुत तेजी से श्वास को भरते हैं और श्वास को छोड़ते हैं। तो वो मैं एक दो स्ट्रोक करके दिखा देता हूँ, उसको भी आप कम से कम <clears throat> दो से तीन मिनट तक आप भस्त्रिका प्राणायाम करें। दो तीन तरीका है, मेरे वीडियोज बहुत आए हुए हैं इसमें, आप देख सकते हैं। तो मैं दिखा देता हूँ ऐसे। ये आप एक एक मिनट के अंतराल में, और जब आप एंड होता है तो आप नाइट राइट नॉस्ट्रल से श्वास भरते हैं, लेफ्ट से छोड़ते हैं। एक चक्र के बाद आप सूर्य भेदन प्राणायाम कर लेते हैं, यानी नाइट राइट से लेकर के लेफ्ट को छोड़ देते हैं, लेफ्ट से छोड़ देते हैं। तो इसे हम भस्त्रिका प्राणायाम करते हैं। ये तीन राउंड कम से कम <clears throat> थर्टी स्ट्रोक्स का एक राउंड, जैसे मैंने किया अभी एक एक राउंड किया थर्टी स्ट्रोक्स का, आप इसको बढ़ा करके बढ़ा भी सकते हैं और इसको थ्री राउंड्स करेंगे। तो ये सारे आपके बहुत ही लाभदायक हैं लीवर के फैटी फैट को कम करने के लिए। दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये फ्यूचर में बहुत ज़्यादा इसका दुष्प्रभाव फ्यूचर में पड़ सकता है, इसको अवॉइड नहीं किया जाना चाहिए और हो सकता है ये कभी आपको लीवर के कैंसर में भी परिवर्तित हो जाता है। तो अब दोस्तों ये ये रहे कुछ आपको आसन प्राणायाम और षटकर्म, आप इसको अच्छे से करिए और अपने लीवर को स्वस्थ रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। <clears throat> यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इसको शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।